पुरे देश के महान नायक एंड सोशल अक्टिविस्ट लीडर भारत रत्न नाना जी देशमुग ने महें वहाँ जब मैं जप्रकाश नारायन जी से प्रभावित होकर आया तो नाना जी देशमुग मुझे ले कर गए उन्होंने थोड़ी मेरी परवरिश की और ट्रेनिंग दिया उसके बार उन्होंने लेट अन ग्रेट धानमंत्री अटल भिहारी वाजपेजी के सुपृत किया भारतिया जनता पार्टी के फ्रेंड फिलोसफर गाइड और गुरू जिनकी हालत अभी जो हुई है हाल फिलाल में आपको पता ही है उन्हों ने मारदर्शन दिया और उसके बाद बाकी और कुछ लोगों ने भारतिया जनता पार्टी से ट्रेनिंग लेता हुआ आगे बढ़ता हुआ संघर्ष करता हुआ और सही मानों में लोक तंत्र या लोक शाही का पालन करता हुआ आगे बढ़ता गया कि अचानक फिर धीरे धीरे परिवर्तन शुरू ह और परिवर्तन के शुभारंब में जो बातें देखने को मिली उससे बहुत उम्मीदें जगी लेकिन हुआ ऐसा नहीं और अंतो गत्वागर में संग्षेप में कहूं आज की इस घड़ी में तो मैं ये कह सकता हूं कि लोक शाही को शनह शनह धीरे धीरे स्लोली बर श्योली हम उनने परिवर्तन होते हुए देखा परिवर्तित होते हुए देखा ताना शाही में भारतिये जनता पार्टी में भारत के महारतियों का इतने बड़े बड़े दिगजों का मार्क दर्शकों को सही माने में दर किनार करते हुए मार्क दर्शक मंडल में डाल दिया गया जिस सच्चाई इसे दान्तों पर टिका रहा और मैं अडवानी जी का और अडवानी जी से लोगों का जिनका मैं बहुत आदर और कदर करता हूं उनके साथ जुड़ा रहा तो ऐसा हुगा कि धीरे धीरे पहले उपर से ही काटना शुरू किया अगर आपको याद हो अटल भिहारी गाजपेई जी भूतपूर व भूतपूर व प्रधान मंत्री उनके बारे में विशेश नहीं बोलूंगा इसलिए कि वो नहीं है लेकिन आपने देखा होगा जस्वन सिंग जैसे महार्थी को कैसे किस स्थिती में पहुंचाया गया आपने देखा उसके बाद कि मुली मनोह जोशी जी इतने विद्वान पंडी जी